South की मूवी का लगातार हिट होना और Bollywood की मूवी के लगातार फ्लॉप होने से समाज में Bollywood vs south का एक माहौल बन गया है और यहाँ हर कोई बयानबाजी भी कर रहा है। लेकिन कुछ एक्टर्स का कहना है कि हम सब एक हैं और हम सब भारतीय सिनेमा का हिस्सा हैं। तो वहीं इस आग में घी का काम महेश बाबू के बयान ने किया है और अब इस आग में भारतीय सिनेमा के जाने माने डायरेक्टर Prakash jhaa भी कूद पड़े हैं। Prakash jhaa ने Bollywood के सितारों के बारे में कुछ ऐसा कह दिया है जिससे कि हर जगह हाहाकार मच गया है। तो दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और आपका filmy files में स्वागत है। Bollywood vs south को लेकर छिड़ी बहस के बीच फिल्म मेकर Prakash jhaa ने Bollywood स्टार्स को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया है। गंगाजल, मृत्युदंड, अपहरण और चक्रव्यूह जैसी फिल्में बनाने वाले national award winner Prakash Jha इस वक्त वेब सीरीज आश्रम थ्री को लेकर चर्चा में हैं। Prakash jhaa को दामुल और सोनल जैसी फिल्मों के लिए दो नेशनल अवार्ड मिले हैं। चार दशकों से भी ज़्यादा सालों से फिल्म बना रहे Prakash jhaa ने अजय देवगन से लेकर शबाना आजमी, माधुरी दीक्षित, ओमपुरी, नाना पाटेकर और रणबीर कपूर समेत कई बड़े स्टार संग काम किया। लेकिन Prakash jhaa को लगता है कि Bollywood एक्टर्स को एक्टिंग नहीं आती। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक गोवा फेस्ट सन 2022 में बातचीत के दौरान Prakash jhaa ने Bollywood एक्टर्स की एक्टिंग स्किल्स पर सवाल उठाते हुए कहा, मैं यहाँ एक्टर्स के साथ काम करके चिढ़ गया था। वो जानते ही नहीं कि एक्टिंग क्या है और किस बारे में है। आज तक किसी भी एक्टर्स ने मुझसे ना तो शूट के दिन के बारे में पूछा और ना ही यह पूछा कि शूट की टाइमिंग क्या है और लोकेशन क्या है, एक्शन सीक्वेंस कैसे होंगे और भी बहुत कुछ। Prakash jhaa ने आगे कहा, Bollywood और हॉलीवुड एक्टर्स के बीच यही बड़ा फर्क है। Prakash jhaa ने बताया कि अपनी स्किल्स और काम को और बेहतर बनाने के लिए उन्होंने वो वर्कशॉप अटेंड की हैं। वह बोले, मैं तो चुपके से जाकर उस वर्कशॉप में एक स्टूडेंट की तरह शामिल हो जाता था। मैंने क्लास में शेक्सपियर और अन्य नाटक परफॉर्म किए जिससे मुझमें और विश्वास आया। Prakash jhaa की डायरेक्ट की हुई आखिरी फिल्म सन 2019 में आई थी जिसका नाम परीक्षा the final test था। यह ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई थी। उसी साल वह फिल्म सांड की आंख में बतौर एक्टर दिखे। वहीं सन 2020 में Prakash jhaa ने बॉबी देओल को लेकर सुपरहिट वेब सीरीज आश्रम बनाई जिसका अब तीसरा पार्ट यानी आश्रम थ्री रिलीज होने वाला है।